दोस्तों, राजस्थान के एक गांव में तीन सौ सालों से एक इच्छाधारी नागिन आज भी जिंदा है और वो नागिन एक विशाल बरगद के पेड़ पेड़ पर बैठकर आज भी अपने नाग का इंतजार कर रही हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि एक इच्छाधारी नागिन अपने नाग के प्रति बहुत वफादार होती हैं। उनका प्रेम इतना मजबूत होता है कि वे सात जन्मों तक अपने प्यार को निभाने की ताकत रखते हैं। ऐसा ही एक नज़ारा राजस्थान के एक गांव अजेरी में देखने को मिला। दरअसल इस गांव से कुछ दूरी पर ही एक खंडरनुमा किला है और उसी किले के पास एक बड़ा सा विशाल सा बरगद का पेड़ है। दरअसल उसी स्थान पर आते जाते राहगीरों को नागिन देखी जाती है। दरअसल गांव के बुजुर्ग लोग बताते हैं कि एक दिन जब नाग के पास नागिन नहीं थी तो एक चील ने नाग को दबोच लिया और उस चील ने उस नाग को बहुत दूर उड़ाकर ले गया और उसको मार डाला। और वहीं पर वो नागिन अपने नाग के वियोग में आज तीन सौ सालों से वहीं पर अपने नाग का इंतजार कर रही हैं। दरअसल दोस्तों, उस नागिन के बारे में ये भी कहा जाता है कि कई बार लोगों ने उस नागिन को एक स्त्री के रूप में भी देखा है। दरअसल लोग ये कहते हैं कि जब दिन के समय जब सब कुछ सुनसान हो जाता है तो उस बरगद के पेड़ के पास पायलों के बजने की आवाज़ भी आती है और उसी बरगद के पेड़ के पास रोने की आवाज़ भी आती है। लोगों की मान्यताएं हैं कि वो नागिन अपने नाग के वियोग में अक्सर रोने लगती हैं और अजीबों आवाज़ें निकालने लगती हैं और गांव के लोग डर के मारे दोपहर और रात्रि के वक्त इस रास्ते से जाते भी नहीं हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की एक चमत्कारिक घटना। यदि आप भी हैं महादेव के बहुत बड़े भक्त तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।